लाइफ में सफलता पाने के लिए एक टारगेट होना चाहिए और टारगेट चाहे कितना भी बड़ा हो, अगर आपने सही से उसकी प्लानिंग करके रखी है ना, तो बड़े से बड़ा टारगेट भी आप अचीव कर लेंगे और सफलता निश्चित तौर पे मिलेगी। हेलो वाईटी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और दिन की शुरुआत हो चुकी है। सुबह के बज रहे हैं पाँच, पाँच बजे उठी थी और अभी लगभग बज रहे हैं साढ़े पाँच। फ्रेशनअप वगैरह हुई, थोड़ा सा सुबह बालकनी में ऐसी मूवमेंट किया, थोड़ा सुस्ती दूर भगाई और उसके बाद फ्रिज खोला, भगवान जी को प्रणाम किया और सुबह के जो मेरे काम होते हैं वो मैंने किया, जैसे गेट खोलना, बाहर की लाइट बंद करना, ये सारे काम मॉर्निंग के वो करे। सबसे पहले लेती हूँ मैं अपना गर्म पानी, तो गर्म पानी ले रही हूँ इस समय। आ, इस समय आजकल मैं एफ्रेश लेके आई थी, तो एफ्रेश मेरी फ्रेंड ने दिया था, तो वही इस समय मैं पी रही हूँ। थोड़ा सा इससे एनर्जी वगैरह भी मिलती है और वेट लूज़ करने में भी हेल्प मिलती है। मोस्टली तो मैंने एनर्जी के लिए लिया है, एक एनर्जी ड्रिंक है। शांति से बैठ के पहले आराम से अपना गर्म पानी एंजॉय करूँगी, फिर उसके बाद थोड़ा बहुत वॉक वगैरह कर रही हूँ तो वॉक करूँगी। काफ़ी दिन बाद मैं इतनी सुबह उठी क्योंकि आजकल बहुत लेट हो रहा था, लेट उठ पा रही थी। लेट मतलब आधा घंटा, आधा घंटा भी मतलब पाँच बजे के बजाय अगर आप साढ़े पाँच पौने छः बजे भी उठते हैं ना, तो सारा रूटीन डिस्टर्ब हो जाता है। जल्दी उठने के लिए आपको एक दिन पहले से ही प्लानिंग करनी पड़ती है, तभी आप सुबह उठ पाएंगे। अभी एक से डेढ़ महीने लगभग बच्चों की समर वेकेशन रही और समर वेकेशन में बहुत आदत खराब हो गई। अ, बच्चे स्कूल नहीं जाते थे, थोड़ा लेजीनेस हो जाता था। फिर आपकी अगर तबीयत नहीं सही है, आपका मूड नहीं सही है, तो उसका भी इफेक्ट पड़ता है कहीं ना कहीं, आपकी बॉडी पे भी पड़ता है और आपकी दिनचर्या पे भी पड़ता है। तो वही हाल हो रहा था मेरा, लेकिन अभी फ़िलहाल कोशिश कर रही हूँ, पूरी तरीके से तो नहीं कह सकती हूँ, लेकिन हाँ कोशिश कर रही हूँ अपने रूटीन पर आने की, ताकि जो मेरी एक्सरसाइज वगैरह छूटी हुई थी वो प्रॉपर शुरू हो जाए और, और जो मुझे तकलीफ़ या बॉडी में, बॉडी मेरा साथ नहीं दे रही है वो दूर हो, क्योंकि मुझे योगा से बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है, सुबह जल्दी उठने से बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है और इन्हीं सब चीज़ों से मेरा ठीक रहता है। और जल्दी उठने का तो ये है कि अगर आप एक दिन पहले टाइमली सारे काम ख़त्म कर लें, फिर उसके बाद आप टाइम से सो जाएं, अपने बिस्तर पर पहुंच जाएं, मोबाइल से दूर रहें, तो निश्चित है कि आप सुबह जल्दी उठेंगे और काम जल्दी ख़त्म हो जाएं। उसके लिए ये है कि आपको प्लानिंग पहले करके रखनी पड़ती है। जैसे मुझे आज बच्चों के लिए आलू का पराठा बनाना था, तो उसके लिए आलू मैंने रात में ही बॉयल करके रख दिए थे। हालाँकि आलू वगैरह बॉयल करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, जब तक आप इधर-उधर करेंगे तब तक आलू बॉयल हो जाते हैं, लेकिन फिर भी सुबह का एक-एक मिनट बहुत ज़्यादा कीमती होता है। चार से पाँच घंटे के अंदर आपको सारे काम ख़त्म करने पड़ते हैं। अगर उससे ज़्यादा लेट हो जाए तो कहीं ना कहीं आपको इरिटेशन, चिड़चिड़ापन होने ही लगता है। तो मेरे साथ लगभग ऐसे ही है, क्योंकि अगर ग्यारह बजे तक मेरा काम निपट जाता है तो मैं काफ़ी रिलैक्स रहती हूँ। अगर उससे ज़्यादा लेट हो जाता है तो फिर मुझे ऐसा लगता है काम वो मन से नहीं आता है, वो फ्लो नहीं आता है, फिर वो काम मुझे बोझ लगने लगता है। तो आलू वगैरह मैंने रात में उबाल के रख दिए थे, फटाफट इनके इनको भून लूँगी जीरा वगैरह डाल के, क्योंकि बच्चे मेरे ऐसे नहीं पसंद करते हैं। जब तक उन्हें अच्छे से भून नहीं लूँ जीरा हींग वगैरह डाल के, तब तक उन्हें आलू के पराठे में मज़ा नहीं आता है। तो आलू बॉयल कर लिया था तो उसके पराठे बन जाएंगे। उधर भिंडी की सब्जी आज बनने वाली है लंच में, तो भिंडी भी कट करके मैंने रख ली थी। तो यही कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं, अगर आप प्रॉपर तरीके से एक रूटीन फॉलो करें या रूटीन में मतलब एक दिन पहले अगर आप प्लानिंग करके चलें ना चीज़ों का कि हाँ मॉर्निंग में मुझे ये काम करना है, फिर ये काम करना है, तो काम आपके आसानी से हो जाएंगे। देखिए घर में कामों की देखिए कमी नहीं है, आप नज़र उठा के जहाँ जहाँ देखेंगे ना आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम मिल ही जाएगा। तो अगर आप प्लानिंग से काम करें और टाइम से आपके सारे काम ख़त्म हो जाएं, डेली का जो काम है नाश्ता लंच वगैरह, तो अगर ये डेली से निप टाइम से निपट जाए तो आपके पास बहुत सारा टाइम ऐसा बच जाता है जिनमें आप अपने छोटे-छोटे पेंडिंग काम को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप वर्किंग है तो टाइमली आप अपने ऑफिस वगैरह जा सकते हैं, टीचर हैं तो पढ़ा सकते हैं, अगर हाउसवाइफ हैं घर में काम कर रहे हैं कि कुछ इस तरीके का, तो बहुत सारा आपके पास समय बच सकता है। तो यही है कि आप प्लानिंग करके चलें तो बहुत सारा काम आसानी से हो जाएगा। यहाँ पर आलूओं को अच्छे तरीके से मैंने स्टफिंग को ठंडा कर लिया था और आप देख सकते हैं मैंने दो तरह का आटा सेट किया है। एक दोपहर के लिए सेट किया है रोटियों के लिए और एक पराठों के लिए, क्योंकि पराठों का आटा थोड़ा सॉफ्ट होता है तो पराठों के लिए किया है। और पराठों में ख़ास बात आलू की ये रहती है जो मेरे यहाँ बच्चों को पसंद है, स्टफिंग काफ़ी अच्छी खासी होनी चाहिए। अगर स्टफिंग इधर उधर से निकल भी रही है या पराठा कहीं से फट भी रहा है तो भी और भी अच्छा होने लगता है। तो इसलिए स्टफिंग खूब अच्छे से मैं करती हूँ। और लंच में बच्चों को एक ही एक पराठा जाएगा, क्योंकि पराठे इस तरीके से अगर आप अच्छे से स्टफिंग करें तो पराठे हैवी भी हो जाते हैं। तो एक एक पराठा बच्चों के लंच में जाएगा और साथ में जाएगा दही।
और इसी के साथ साथ टाइम भी होता जा रहा था। आप कितनी भी स्पीड में काम करिए, बच्चों का टाइम हो ही जाता है। और आशी नीचे आ चुकी थी, वो अपनी पूजा में बैठ गई। पूजा उनको सुबह मतलब भगवान जी को स्नान वगैरह कराना, मंदिर क्लीन करना, ये सारा काम वो करके जाती है। और इसी के साथ में उनका लंच भी तैयार हो रहा था और हमारी चाय भी बनके तैयार हो गई थी। तो चाय वगैरह हम लोगों ने पी बीच बीच में ये भी हो रहा था और उसी के साथ में बच्चों के लिए दूध भी गर्म हो रहा था। तो यहाँ हस्बैंड भी हैं, थोड़ा सा हेल्प भी हो जाती है, दूध वगैरह गर्म कर देते हैं। आशी ने पूजा कर ली थी, फिर उसके बाद मैंने इसके बाल बना दिए। अब भी मैं इससे कह रही थी अपने बाल थोड़ा सा आ, कट करा लो, लेकिन अभी वो कट कराने के मूड में नहीं है, क्योंकि अब वो थोड़ा बहुत चोटी वगैरह अपने आप से बनाने लगी है, तो उसको लगता है कि नहीं मुझे अब बाल लंबे करने हैं। फिलहाल बाल थोड़ा उसके घने हैं, तो उनको सही से सेट करने में बड़ा टाइम लगता है और बड़ी दिक्कत होती है। तभी मैं उससे कह रही थी थोड़ा सा इसे कट करा लो तो सही रहेगा, छोटे करा लो, लेकिन अभी वो इस मूड में है नहीं कि बालों को थोड़ा सा कटवाया जाए। तो इन बच्चों की चोटी वगैरह करने के बाद में मैंने भेज दिया इन्हें स्कूल और थोड़ा बैठ गई, बैठ के पानी वानी पिया, क्योंकि आजकल थोड़ा सा बॉडी साथ नहीं दे रही है, दिक्कत रहती है, तो थोड़ा सा रुक रुक के ही काम हो पाता है, एकदम फ्लो में काम नहीं हो पा रहा है कि एकदम फटाफट पूरा काम कर लूँ। इतना करने के बाद में मुझे 10 से 15 मिनट मुझे ऐसा लगता है बैठ जाएँ शांति से, फिर उसके बाद पानी वानी पी लें, फिर उसके बाद आगे के काम देखे जाएँ। तो कुछ इसी तरीके सा का आजकल चल रहा है रूटीन मेरा। दाल और चावल मैंने भिगो कर रख दिया था, तो दाल और चावल अच्छे से हो भी गए हैं, वॉश भी कर लिया इनको और एक तरफ खाना चढ़ा दूंगी। अगर लंच इस टाइम बन जाता है तो ठीक रहता है, नहीं तो फिर वो लंच, क्योंकि कितना भी मैं कोशिश करूं मुझे साढ़े दस ग्यारह, दोनों फ्लोर हैं, दो फ्लोर हैं, तो दोनों फ्लोर की क्लीनिंग करना और घर से अंदर से लगा के बाहर गेट तक, मेन गेट तक क्लीनिंग करना, ये सब कामों में मुझे दो ढाई घंटा तो क्लीनिंग में ही लग जाता है और बहुत समय हो जाता है। अगर ग्यारह बजे, दस ग्यारह बजे के बाद अगर खाना बनाने जाऊँ ना, तो बनने को तो बन जाएगा, क्योंकि खाना खाया जाता है वही डेढ़ दो बजे, लेकिन फिर उसके बाद मेरी हिम्मत नहीं पड़ती है। सुबह फिर उतनी जल्दी उठो और इतने सारे काम करने के बाद में फिर इतनी हिम्मत नहीं रहती है कि और काम मैं सही से कर पाऊँ। तो ये है कि खाना अगर अभी लंच अभी मैंने चढ़ा दिया तो साथ साथ में लंच भी हो जाएगा और बनता रहेगा और क्लीनिंग भी हो जाएगी। यहाँ जो ये कास्ट आयरन का पैन है उसको मैं कर रही थी सीज़न, क्योंकि टाइम टू टाइम इसे सीज़न भी करना होता है। तो इसे अच्छे से क्लीन करने के बाद में इसे गैस पे थोड़ा सा अच्छे से हीट कर लिया और उसके बाद थोड़ा सा ऑयल लगा दूंगी। ऑयल लगाने के बाद इसे एक नैपकिन से अच्छे से पोंछ के तब इसे मैं कैबिनेट में स्टोर करूँगी।
भिंडी बना रही हूँ प्याज वाली तो अच्छा खासा प्याज जाएगा भिंडियों में। और प्याज वाली भिंडी बहुत अच्छी लगती है, दही वाली भिंडी भी बहुत अच्छी लगती है। मेरे यहाँ भरवा भिंडी बच्चे कम पसंद करते हैं, क्योंकि थोड़ा सा उसमें मसाला हो जाता है, थोड़ा चटपटी हो जाती है तो वो बच्चे कम पसंद करते हैं। प्याज वाली और दही वाली भिंडी बच्चों को बहुत पसंद है और ये प्याज वाली तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और प्याज वाली बनाने का ये रहता है कि बहुत जल्दी झटपट बन भी जाती है, बिल्कुल इसमें टाइम नहीं लगता है। तो दाल चावल चढ़ गए थे, भिंडी भी यहाँ लगभग हो गई है, थोड़े बहुत ऊपर से मैं मसाले डालूँगी। और वैसे बाद में भी मसाले भूनते टाइम भी मैं डाल देती हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल फटाफट मुझे काम निपटाने हैं तो अभी डाल के इसे ढक के पका लूँगी। और इतने ही काम करने के बाद में बच्चे स्कूल गए और ये लंच वंच बन रहा है। किचन का हाल मैं आपको दिखाऊं, बहुत किचन फैल गया, इसे पूरा समेटने में भी टाइम लगेगा। फिर चाय पानी नाश्ता के बर्तन हैं, उसे भी क्लीन करना है। तो कहने का मतलब बस यही है, किचन में काम की घर में आपको कोई कमी नहीं है। बस ये है कि आपकी हिम्मत होनी चाहिए करने की, कहीं ना कहीं काम आपको मिल ही जाएगा कुछ ना कुछ करने की। अगर आप सारा दिन भी लगा दें तो मुझे लगता है घर के काम नहीं ख़त्म होने वाले हैं। अभी मैं बताऊं, अभी बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनको मैंने देखा नहीं है। आप अगर दो तीन दिन कहीं आप चले जाएं या दो तीन दिन आपकी तबीयत ख़राब हो और अगर आप रेस्ट पे हो, तो मुझे लगता है कि काम का तो इतना पाइलअप हो जाते हैं सारे काम कि पूछिए मत। एक स्टोर रूम जो मुझे क्लीन करना है, बाहर फाउंटेन बना हुआ है उसे भी क्लीन करना है। वो हर हफ्ते क्लीन होता है लेकिन फिर वो गंदा हो जाता है, उसको मेरे अलावा कोई हाथ भी नहीं लगाता है। तो उसका मैं अभी सोच रही हूँ कि क्या करना है, क्योंकि ऐसे डेली डेली मैं क्लीन करने में मुझे बहुत दिक्कत होती है, कर नहीं पा रही हूँ और उसके लिए टाइम निकालना पड़ता है। और बाहर का जो पोर्च एरिया है वो काफ़ी खुला है, तो वहाँ धूल मिट्टी गंदगी बहुत आती है। और इस समय बारिश के टाइम पे तो बहुत ही गंदा हो गया है, क्योंकि कीड़े वीड़े इधर उधर से उड़ के वहाँ पानी में गिरे हैं, तो बहुत गंदा हो गया है, तो उसे क्लीन करना है। और अगर इस पे मैं ब्लॉग बना पाई तो बनाऊंगी। धनिया इस समय मैंने मंगवाई है, थोड़ी थोड़ी मंगवा रही हूँ क्योंकि बारिश की ये धनिया है, बहुत जल्दी ये ख़राब हो जाती है, तो जब ज़रूरत होती है तो मैं थोड़ा सा मंगवा लेती हूँ। सारे सोफ़े के कवर उतारे, नीचे और ऊपर दोनों फ्लोर में क्लीनिंग कर ली और कवर बहुत गंदे हो गए थे तो इन्हें भी अच्छे से वॉश करने हैं। और इसी के बाद बस मैं जाऊंगी नहाने, ये मेरा आखिरी था। झाड़ू पोछा मैंने दिखाया नहीं, <laughs> डेली डेली क्या झाड़ू पोछा दिखाऊं, तो फिलहाल क्लीनिंग दोनों फ्लोर में हो गई है। नहा कर आई, नहाने के बाद में मैंने करी पूजा और उलझन मुझे इतनी ज़्यादा इस समय हो रही है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कौन से कपड़े मैं पहनूं, कौन से कपड़े ना पहनूं। ये लग रहा है कि बिल्कुल हल्का ढीला ढीला बिल्कुल पहन लूँ। तो वही बस लोअर टी शर्ट मुझे सामने आया तो वही मुझे दिख गया और इसमें मुझे बहुत कंफर्टेबल लगता है। पूजा कर ली, पूजा करने के बाद में बस अपना वही नाश्ता और आलू का पराठा मुझे बहुत पसंद है और उसके लिए मैं अपने आप को रोक नहीं पाती हूँ। सो, इस ब्लॉग को फिर यहीं पर एंड करती हूँ। मेरी लाइफ के डेली अपडेट पाने के लिए स्टे कनेक्ट विथ मी के लिए आपको क्या करना है आप सभी जानते हैं। सो चैनल को लाइक करिए, subscribe करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। Till then take care, bye bye.